हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभा और आज हम बनाएंगे बेसन की कुरकुरी namkeen. और आज मैं इसके सारे सीक्रेट आपको बताने वाली हूं और इसके आवाज़ से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना कुरकुरा बना है हमारा namkeen. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस तरह का एक बर्तन ले लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रख लेंगे और यहाँ पे namkeen बनाने के लिए मैं दो कप बेसन ले रही हूँ और इसे छन्नी की मदद से अच्छे से छान लेंगे। इसे छान लेने से क्या होगी, इसमें जो गुठलियाँ होंगी वो सारी ख़त्म हो जाएंगी और हमारी namkeen जो है अच्छे से बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए हमने छान लिया इसे अच्छे से। और अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून के आसपास काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ा सा ही वन फोर्थ चम्मच के आसपास ही यहाँ पे हल्दी और स्वाद के अनुसार नमक और यहाँ पे थोड़ा सा हींग, ये भी वन फोर्थ से थोड़ा ऊपर ही है हींग। यहाँ पे हाफ टी स्पून अजवाइन, इसे इस तरह से क्रश करके डाल देंगे और दो चम्मच cooking ऑयल। आप कोई भी cooking ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आप खाना बनाने में इस्तेमाल करते हैं। मैंने भी वही तेल डाला इसमें। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे हम एक बैटर तैयार करेंगे, गाढ़ा सा, एकदम बहुत ही गाढ़ा। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालेंगे, ज़्यादा ना हो, बस कुछ इस तरह का ही हमें रखना है इसे। इस तरह से देखिए चिपचिपा सा ये गाढ़ा सा हमारा बैटर बनके तैयार है। तो बस अब इसे हमें इसी तरीके का रखना है और पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देंगे। तब तक हम ये namkeen बनाने वाला जो मेकर होता है, तो ये देखिए इसमें बड़ा वाला जो छेद वाली होती है ना, मैं उसका इस्तेमाल करूँगी ये namkeen बनाने के लिए। और अब इसमें थोड़ा सा तेल लेके इसे ग्रीस कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए उसके ये सांचे को भी हमने ग्रीस कर लिया और इसे भी हम कर लेंगे ग्रीस अच्छे से। इससे क्या होता है कि जो हमारा बैटर है इस पर नहीं चिपकेगा। तो अब चलते हैं बैटर की तरफ। और अब हम अपने सांचे में, मोल्ड में अपने जो बैटर जो हमने बनाकर तैयार किया उसे डालेंगे। तो देखिए हाथ को ग्रीस कर लें और इस तरह से देखिए कुछ इस तरह का ही होना चाहिए हाथ जब हम हाथ लगाएं इसे तो। तो ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे अपने बैटर को। तो जितना आपको चाहिए इसमें आपको कंफर्टेबल महसूस हो उतना आप भर के इसे बंद कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह का देखिए ये बाहर आने लगा है। तो ये देखिए तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए हमें तलने के लिए। तेल हमारा अच्छे से गर्म है और इसी में हमें अपनी namkeen को बनानी है। तो इस तरह से देखिए घुमाते हुए अपने हाथों को इस तरह से हम namkeen को बनाएंगे।
तो ये देखिए एक राउंड जैसे ही कंप्लीट होता है हम यहाँ पे ख़त्म कर देंगे इसे। और ये देखिए हमारी namkeen जो है, और इसे तुरंत नहीं हाथ लगाना है, थोड़ी देर वेट करके हम इसमें चम्मच लगाएंगे। और देखिए थोड़ी देर बाद हम इसे जब नीचे से सिक जाए लगे तो पलटा देंगे। और ये देखिए जो सारे जो बबल्स आ रहे हैं ना वो लगभग ख़त्म हो जाते हैं, तब समझिए कि हमारी namkeen बनकर तैयार हो गई। तो सारे देखिए बबल्स ख़त्म हो चुके हैं, तो हमारी namkeen जो एकदम बनकर तैयार है। तो देखिए हमारा पहला राउंड जो है बनकर तैयार है। ये देखिए इसी तरह हम सारे बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो हमने सारे देखिए बना लिए हैं। दो कप बेसन से हमने इतनी सारी namkeen बनाई है। एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए आप। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी हुई है। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं इसी तरह की मज़ेदार वीडियो के साथ। Thank you.